एक नई परंप्रामूदी सरकार ने शुरू कर दी है जो सरकार के खिलाब बोले उसकी सदस्ता खतम करो उसको निलम्बित करो उसको बाहर करो उसके एफ आई आर करो तो सीधे सीधे ताना साही घोसित कर दो क्यों लोग तंत्र का ड्रामा पीट रहे हो और दुनिया की सबसे बड़ी अफवाह कंपनी भारती जंता पार्टी के ग्रिह मंत्री ने कितना बड़ा जूट बोला और जिस जूट के चक्कर में माफ कीजिएगा आप लोग भी कई बा मंत्री देश के सदन में फरजी वाड़ा हो गया सिगनेचर गलत हो गया सिगनेचर कहां से आया सिगनेचर किसने कराया देश के तुम दूसरे नंबर के मंत्री हो इतना सामान ग्यान तो सदन की कारवाई के बारे में रखो सेलेक्ट कमेटी में किसी भी सदस्त के द्वारा क किसी भी सदस्त का नाम प्रस्तावित किया जा सकता है उसके किसी सिगनेचर की ज़रूरत नहीं होती। कहां से कानून लेके आए गरिमंत्री जी आप। आपका मकसद है राहुल गांधी की तरह रागो चढधा की सदस्ता को खतम करना। एक मात्र मकसद है। जैसे राहुल गांदी की सदस्ता आपने खतम करी है, ऐसे रागो चड्धा की सदस्ता आप खतम करना चाहते हैं, लेकिन हम लोग अरविंद केजरिवाल के सिपाही हैं, हम लोग आम आदमी पार्टी के सिपाही हैं, हर हाल में तुमसे लड़ना जानते हैं, चीतना जानते हैं और हम लड़ेंगे और किसी तरीके से अगर आपने हद कंडे अपना कर रागो चड़ा की सदस्ता खतम की तो दुबारा चुनके आ जाएंगे तो इसलिए जूट और अफवा मत फैलाइए कोई भी सदस किसी का भी नाम प्रस्तावित कर सकता है बाकी और विस्तार से नियमों के बारे में रागो चड़ा जी आपके सामने जानकरी देगे बीजेपी का मूल मंत्र है रिपीट अलाय थाउजंड टाइम्स और इट बिकम्स ट्रूथ एक असत्य को जूट को एक हजार बार बोलो और एक हजार बार वो सच्चाई में तबदील हो जाएगा इस मंत्र के तहट मेरे खिलाफ एक दुश प्रचार और एक प्रॉपगेंडा शुरू किया गया कि नजाने कौन सा फजिवाड़ा हो गया कौन से जाली दस्थकत हो गए और इसी के चलते मुझे आज आपके सामने आना पड़ा दूद का दूद और पानी का पानी करने के लिए अमूमन ये देखा जाता है जब भी किसी सदस्थके खिलाफ विशेशा अधिकार समीती कोई कारवाई शुरू करती है यानि की कमिटी और प्रिविलिजिस कोई प्रुसीडिंग शुरू करती है तो वो शक्स उस पर कोई सारवजनिक बयान नहीं देता कोई पब्लिक स्टेटमेंट नहीं देता है लेकिन मेरे को मजबूरन आज भारतिय जंता पार्टी के जूट का परदा फाश करने के लिए आपके सामने आना पड़ा क्योंकि इतना दुश्परचार ये लोग करने है लेकिन मैं आ पहली चीज तो यह है कि यह रूल बुक है जिसके साफ से राजे सबाद चलती है यह रूल बुक लाल किताब इसमें लिखा है रूल्स और प्रोसीजर एंड कंड़क्ट और बिजनस इन दे कांसल अव स्टेट्स इस रूल बुक में जो लिखा है वो मैं आपको बताना चाह आधा हूं यह रूल बुक कहती है कि किसी भी समीति के सिलेक्ट कमिटी के गठन के लिए आप नाम प्रस्तावित करते हैं कोई भी सांसद नाम प्रस्तावित कर सकता है और जिस मेंबर का नाम प्रपोस किया जाता है प्रस्तावित किया जाता है उस member का ना sign चाहिए ना उस member का signature चाहिए ना उस member का written consent चाहिए यानि कि इस rule की किताब में कहीं नहीं लिखा कि select committee में किसी भी शक्स का member का नाम देने के लिए आपको उस प्रस्तावित proposed member की written consent या signature चाहिए लेकिन एक जूठा प्रचार प्हलाया गया कि फर्जी बारा हो गया sign का मैं आपको आगे बताना चाहता हूं कि जब भी select committee के गठन के लिए नाम प्रस्तावित किये जाते हैं तो ना signature लिये जाते हैं ना signature जमा किये जाते हैं ना signature की जरूरत होती है no signatures are required no signatures are taken and no signatures are submitted तो जब किसी का हस्ताक्षर लिया ही नहीं जब कोई हस्ताक्षर जमा किया ही नहीं कि वो कागज लेकर आएं मेरे सामने show me that piece of paper जिस पे ये दस्तकत है जब कोई दस्तकत है ही नहीं जब signature होता ही नहीं तो फर्जी signature की बात कहां से आ गई मैं चुनौती देता हूं आज बीजेपी को आप तो इतनी बड़ी पार्टी है इतनी शक्तिशाली इतनी ताकतवर सरक आ रहे आपकी वो कागज दिखाओ मुझे जहां पर हस्तक्षर है चुनौती देता हूं आपको अगर आप कह रहे हैं मैंने कोई कागज जमा किया है जिसमें गलत तरीके से किसी के sign किये गए हैं तो वो कागज लेकर आओ मैं आपको चुनौती देता हूं आज़ी सातियों म मैं आपको आगे बताना चाहूंगा कि BJP के अग्यान का उनके ignorance का तो मेरे पास कोई इलाज नहीं है लेकिन process यह होता है कि जब भी कोई विबादित controversial बिल सदन के भीतर आता है तो एक समिती गठन के एक प्रक्रिया बताई गई है कि अगर कोई member चाहे कि इस बिल पर मतदान ना हो इस बिल पर और चर्चा हो और इस बिल में क्या changes किये जाए वो बताई जाए उसके लिए एक समिती का गठन किया जाए उस समिती में कुछ नाम प्रस्तावित किये जाते और जिस शक्स को उस समिती में नहीं रहना वो अपना नाम विड्रौ कर लेता है यह proposal है यह प् मान लीजिये कि मेरा जनम दिनी मैं अपनी जनम दिन की दावत देता हूं बर्ठड़ड़ पाटी आयुजोत करता हूं अपनी बर्ठ़ड़ पाटी में मैं दस लोगों को नयोता देता हो आने के लिए दस में से आठ लोग मेरा नयोता सवीगार लेते आ जाते ही दो Mendhneag मे कि वहीं बात है, मैंने तो समीती में शामिल करने के लिए नियोता दिया, कोई हस्ताक्षर थोड़ी दिया, लेकिन वो दो लोग मुझसे खफा हो गए, मैं आपको दूसरे तरीके से समझाने का प्रियास करता हूँ, आज इस प्रेस कॉन्फरेंस में इतने सारे पत्रकार आए मैंने अपनी पाटी को दस पत्रकारों का नाम प्रस्तावित किया कि इन दस पत्रकारों को आप आज की प्रेस कॉन्फरेंस में बुला लीजेगा, मैं मीडिया से संभाद करना चाहता हूँ, दस में से आज पत्रकार आ गए, दो पत्रकार नहीं आए, और जो दो पत्रकार वो कहते हैं इनकी हिम्मत कैसे हुई हमें नियोता देने का प्रस कॉन्फरेंस का दो पत्रकार नराज हो गए यह साफ तौर पे इस समस्या का एक सरण सा एक्जेम्पल मैं यह बात रखना चाहता हूं कि जो मेरे खिलाफ कंप्लेंट्स दर्ज हुई जिस मामले को कमिटी ओफ प्रिवलेजिस को रेफर करा गया उसका यह पार्लमेंट्री बुलेटन है सरकारी डॉक्यमंट है मैं आज बहुत सबूत नायों दिखाने के लिए आप सबको तांकि दूद का दूद और पानी का पानी हो जाए यह पार्लमेंट्री बुलेटन है जिसके तहत मेरे खिलाफ जो कंप्लेंट्स आई उसे विशेशा अधिकार समीति को विचार के लिए भेजा गया इस पूरी पार्लमेंट्री बुलेटन में कहीं भी फर्जी बारा फोर्जरी फोर्ज साइन सिगनेचर हस्ताक्षर किसी भी शब्त का प्रयोग नहीं किया गया सिरफ इतना बोला गया क कि इसकी जयांच करके बताएए अगर कोई फोर्जरी होती फर्जी वारा होता सिगनेचर शब्त का प्रयोग तो कम से कम किया गया होता इस पार्लमेंट्री बुलेटन में यह सरकारी दस्तावेज है राजसभा से क्रेट का इसमें भी कहीं जिकर नहीं किया गया इसलिए नह समिति के प्रूसीडिक का मामला है इस देश के कई बड़े नेताओं के खिलाफ कमीटी ऐफ प्रिविलिज शुरू करी कारवाईया करी जिसमें स्वर्गय अटल भिहारी वाजपाई जी इंदर इंदरा गांधी जी का नाम आता है नमोन सिंग जी का नाम आता है मुरार जी दे मिल किया गया तो कोई बात नहीं है मजबूती से अपना जवाब विशेश अदिकार समिती के सामने कमेटी और प्रिविलिजिस के सामने देंगे मैं शहीद आजम भगत सिंग की धर्टी से आता हूँ और पूरी नयाई की लड़ाई लड़ूँगा और मेरा विश्वास है कि कमेटी और प्रिविलिजिस अंत में दूद का दूद और पानी का पानी करकर नयाई अवश्य परेगी ये बात थी कि क्या हुआ अब मैं आपको संख्षेप मैं बताना चाहता हूँ ये हुआ क्यों ये विवाद कहां से ख़़ा हुआ ये क्यों इतनी अफ़ा फैली ये इसने फैली क्योंकि सोंबार दुपैर सदन के अंदर आम आदमी पाटी की ओर से मैंने पूरी मजबूती से दिल्ली के अध्यादेश पर अपना वक्तवे दिया और उसके इस ठीक 6 गंटे बाद मेरे खिलाफ बीजेपी नहीं आरोप लगाने शुरू कर दी इनको दिक्कत ये नहीं है कि मैंने नाम पर स्तावित करे इनको प्रॉब्लम ये नहीं है कि मैंने किसी कमीटी के गठन के लिए कुछ MPs के नाम दे दिये इन्हें दिक्कत ये है कि 34 साल के युवा ने हमें खड़े होके ललगारा कैसे एक युवा ने हमसे मजबूती से सवाल कैसे पूछे और कैसे इस सुपारी जितनी पार्टी जैसा कि ग्रैमंत्री जी कहते हैं इस सुपारी जितनी पार्टी के युवा सांसद ने दुनिया के सबसे बड़ी पार्टी के सबसे बड़े नेताओं से देश के सबसे बड़े सदन में खड़े होके सवाल कैसे पूछे इन्हें दर्द इस बात का है हमने अपने वक्तवे में बीजेपी के पुराने मैनिफेस्टो दिखा कर उनके डबल स्टैंडर्स को एक्स्पोस किया दिल्ली वालों के लिए नियाय मांगा यहां तक कि लाल कृष्ण अडवानी जी और स्वर्गिय वाजपाई जी के लिए नियाय मांगा यह दर्द शायद बीजेपी को सता रहा है जिसके चलते आज वो मेरे खिलाफ कंप्लेंट्स कर रहे हैं यह लोग मेरे पीछे पड़ गए हैं बीजेपी पूरी तरीके से मेरे पीछे है मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस हफ़ते के यह दूसरा नोटिस कि आज के समय हर संभव प्रयास किया जा रहा है कि विपक्ष की अवास को दबाया जाए जैसे राहूल गांदी जी की मेंबर्शिप छीन ली हमारे दो सांसत संजे सिंग जी, सुशील कुमार, इंकु जी दोनों को सस्पेंट कर दिया लीडर ओफ ऑपोजिशन का माइक ओफ किया जाता है अगर कोई विपक्ष का साथी खड़े होकर अपनी बात रखता है तो सदन के अंदर खड़ी मंतरी उन्हें धमकी देते हैं कि तुमारे गर enforcement डिरेक्टरेट आजाएगी, CBI आजाएगी बैट जाओ चुप करके इस प्रकार से एक अगोशित अपातका लगाने का प्रयास BJP इस देश में कर रही है और उनका यही मकसद होगा शायद कि मेरी आवास को भी दबाया जाए लेकिन मैं कहना चाहता हूँ कि यह युवा आवाज है अर्विन केजरिवाल की एक सिभाई की आवाज है यह आवाज दबने वाली नहीं है आप कारवाईयां मेरे खिलाब जितनी मर्जी करिये आरोब जितने मर्जी लगाई है लेकिन यह आवाज ना दबेगी ना बंध हूँ और अंत में मैं हाज जोड़कर बस कि जूठी खबरे ना चलाएं मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप सच दिखाएं आप लोग इस लोकतंतर के चौथे स्थम्भ हैं कृपया करकर बीजेपी के प्रोपगेंडा में ना फसें एक छोटे सेक्शन ऑफ मीडिया ने जरूर एक प्रोपगेंडा चलाने का प्रियास किया और मुझे मजबूरन उनके खिलाफ कानूनी कारवाई करनी पड़ेगी क्योंकि ना रेकॉर्ड में ना कंप्लेंट्स में ना पार्लिमेंटरी बुलिटन में कहीं भी फोर्जरी शब्त का प्रियोग किया गया है और अंत में मैं इतना ही कहूँ है कि जिन जिन सांसदों ने मेरे खिलाफ फोर्जरी के आरोप लगाएं सदन के बाहर मैंने देखा कई सारे बीजेपी के लोगसभा के सांसदों ने बयान दिये राजे सभा के तो शायद किसी सांसद ने नहीं दिये लेकिं लोकसभा के कुछ सांसदों ने मेरे खिलाफ ये बयान दी हैं मुझे उनके खिलाफ भी मजबूरन कमीटी और प्रिविलिजिज में नियाय मांगने के लिए जाना पड़ेगा उनके खिलाफ भी कंप्लेंट दर्च करनी पड़ेगी और कोट के बाहर भी पार्लिमेंट के बाहर भी नियाय पालिका में भी नियाय की गुहार लगानी पड़ेगी और मैं हर संभव लड़ाई के लिए तयार हूँ मैं बीजेपी से डरता नहीं और ना डरने वाला हूँ बहुत बहुत शुक्री नहीं अभी मुझे आज का जो विशे है इस विशे पर मुझे नोटिस नहीं मिला है जब आएगा नोटिस तो मैं पूरी मजबूती से effectively, comprehensively उसका जवाब दूँगा लेकिन पुराने वाले एक मसले पे मुझे एक नोटिस पराप्त हुआ है सोमबार को पराप्त हुआ है और मैं उसका जवाब ज़रूर देखे मैं इतना बस कहना चाहूंगा कि क्योंकि अभी मामला विशेशादकार समीती के विचारादीन है इसकी निटी-ग्रिटीज में जाकर किस से क्या बात हुई किसने क्या का मैं उस पे बिलकुल कोई टिपड़ी क्योंकि ये उचित नहीं होता है मैंने अपनी बात रखनी थी आज मुझे मजबूरन क्योंकि मेरी चवी खराब करने के लिए as a parliamentarian, मेरी goodwill, मेरी credibility खराब करने के लिए एक propaganda जो BJP ने चलाया है उसका जवाब देने के लिए आज मुझे सामने आना पड़ा तांकि दूद का दूद और पानी का पानी हो जाए और मैं खुली चुनौती देता हूँ सारे जवाब अब विसेसा अधिकार समित के सामने देए